नमस्कार स्वागत आपका प्राइम टीवी में मैं हूँ आपके साथ प्रियादिवारी शुरुआत करते हैं खबरों की एक महीने से अधिक समय से अनलॉक होने का इंतजार कर रहे लखनों के लोगों को अब राहत मिल सकती है स्वास्तवी भाग द्वारा जारी किये गए आकड़ों के मुताबिक राजधानी में अब सक्रे मरीजों की संक्या 727 रह गई है शाशना देश के मुताबिक उन सीलों की होई आंशिक लॉकडाउन से छूर दी जा रही है जहाँ पर सक्रे मरीजों का आकड़ा 600 से कम है ऐसे में कहा जा रहा है कि ये आकड़ा 600 से अब लखनों में भी कम हो सकता है अगर ऐसा हुआ तो लखनों के बाजार खुल सकेंगे और इसके अलावा सरकारी और निजी कार्यालों को भी आदे छमता किसा संचालन की अनुमती होगी वहीं आपको बता दे कि सुबस साथ बज़े से लेकर शाम साथ बज़े तक दुकान और बाजार खोलने की अनुमती होगी और इसके अलावा शनीवार और रवीवार को पहले की ही तरह कर्फ्यू जारी रहेगा प्रशासन के अदेकारियों का ये कहना है कि सिनमा हॉल बार जिम को अभी खोलने की अनुमती नहीं दी जाएगी अभी तक केवल आवशक सेवाओं को ही आंचिक लॉकडाउन में छूट प्रदान की गई है तरह सा लखनओ को अनलॉक करने की मांग अब हर तरफ हो रही है खासकर शहर के व्यापारी लगातार बाजार कोलने की बात कर रहे हैं कई लाकों में तो प्रशासन की बगएर अनुमती के लोगों ने दुकाने खोलनी भी शुरू कर दी है तो इसी कवर पर हमारे साथ हमारे सायोगी मनीश जी जुल चुके हैं तो मनीश क्या कुछ कहना है जिस तरीके से अब लखनओ की बात करें तो उनमें कोरोना के एक्टिव केस साथ सो सताइस तक पहुँचके हैं क्या कुछ कहना आपका इस पर आप देखे आपको बता दो प्रिया कि हो सकता है कि आज लखनओ वाती और गोरपुर वातियों को अनलॉक कर दिया जाए तो कि बहुत रहाती साबर होगी बहुत इनों से मांग आए थी लखनू में आप देख देखने में को मिला था कि कई जगे वेपारियों ने ग्यापन इन भी दिये थे कि उनकी जीविका पर अफ़र पढ़ने लगा है उनके बेड बटर को उनकी दिखात होने लगी तो अब अनलॉक कर देखिए क्याइड लाइन के क्यूंकि केसे बहुत कम हो गया है तो आज जा रहा है कि आज से जिलाई देरने की काम सुझा उनलॉक दिया जा सकता है इन दोनों में हलांकि मेरक पातियों को अभी इंजार करना पड़ेगा पुदादे कि कल ही आमिस्ट मॉंस पर साथ जो इस एस हैं उन्होंने बताया थे कि जो हमारा रिकर्वरी रेट है वह 97.8 वाजियर जो कि बहुत अधिक है अच्छा माना जाता है पर अभी जब अन्लॉक होगा तो उसमें जो नियम और शर्ते हैं उसको घ्राबर मानना पड़ेगा क्योंकि तीसी लेहर का भी अन्मान लगाया जा रहा है कि तीसी लेहर भी आतकी है इसलिए जो अन्लॉक किया जाएगा उसमें परकादा एक गाईलाइन देगी जिसको फॉलो करना क्या लगता है किसी तरीके की जो चूट जाते हैं माम लेता किस तरह की चूट जो है वो सरकार की तरफ Давайте तरफ से दी जाएगी दुपान पोलडिके पहले जाएगी जो टेली इसन्शल चीज़ हैं उने उनको सकता दी जाएगी और जो समता वो खोली जा सकती है वियापारी अपनी वियापारी अप्नी अम्हाय वम फोल घ्राइज जो खीड सेद्ग जो बहुत जा थी दिशन मिलती टी उसमें प सब्सक्राइब करने के लिए तो इस खबर परमासा तुमार साही होगी मनीजी जुड़ेदे जुनों ने बताया कि किस तरीके से जो नई गाइडलाइन जारी हो सकती है क्योंकि लगनों की बात करें तो उनमें 727 संक्रमित केस पहुँच गे हैं और ऐसा सरकार कर कहना था कि अगर 600 के करीब जिन जिलों में केसे पाये जाएंगे उनमें छूट दी जाएगे हाला कि अगर बात करें साप्ताइक लॉक्डाउ से हैं आपको बता दे अलीगर के थाना गॉंडा चेत में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है यहां पुलिस ने जबीन को कब्जा मुक्त कराया है शराब माफिया अनिल चौधरी के द्वारा कोल्ड के समीब कब जाई गई जमीन को प्रिशासन ने कब्जा मुक्त कराय और उस पर कारवाई भी शुरू कर दी गई है भरतेंगली कबर के और कुशी नगर में दबंगों की दबंगई का मामला सामने आया है मामला कस्या थाना शेत के कुर मोटा गाउं का है जा अपने बच्चों को छुडाने गई दबंगों ने मा से दुर्वेवार और मार पर दाज से काता है जिसके बाद महिला ने थाने में तहरीर दी लेकिन तहरीर देने के एक हफ्ते बाद भी कोई कारवाई नहीं हुई जिसके चलते पीड़ित परिवार नयाय पाने के लिए धिकारियों के चक्कर काट रहा है लेकिन पुलिस मुकदमा दर्श करने की बजा समझोते का लगाता दबाव बना रही है फिलाद कले इतना ही देशनों की तमाम बड़ी कबरों को देखने के लिए देखते रहे है प्राइम टीवी